2019 लोकसभा चुनाव में Congress को मिली हार के बाद सांसद Rahul Gandhi ने पार्टी अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद अध्यक्ष पद की कुर्सी खाली पड़ी है। ऐसे में अब जल्द ही अध्यक्ष का चुनाव होना है, जिसको लेकर बीते दिन दिल्ली में हुए नवसंकल्प शिविर में एक बार फिर इस मुद्दे को उठाया गया है।
देश की सबसे पुरानी पार्टी अपने नए अध्यक्ष का बेसब्री से इंतजार कर रही है। 2019 में Rahul Gandhi के इस्तीफे के बाद से सोनिया गांधी अंतरिम अध्यक्ष के तौर पर कार्यभार संभाल रही हैं, लेकिन अब एक बार फिर अध्यक्ष की मांग तेज हो गई है और इस रेस में सबसे आगे है Rahul Gandhi का नाम। और बीते दिन दिल्ली में हुए नवसंकल्प शिविर में एक बार फिर Rahul Gandhi को अध्यक्ष बनाने की मांग उठी। इसके साथ ही दिल्ली Congress ने Rahul Gandhi को Congress अध्यक्ष बनाने का प्रस्ताव पारित किया। दरअसल उदयपुर Chintan Shivir की तर्ज पर दिल्ली में चल रहे दो दिवसीय नवसंकल्प शिविर के दूसरे दिन प्रदेश अध्यक्ष Anil Chaudhary ने एक प्रस्ताव पेश किया, जिसमें Rahul Gandhi से भारतीय राष्ट्रीय Congress के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभालने का अनुरोध किया गया। कॉन्स्टिट्यूशन क्लब के कांग्रेसियों से भरे सदन में इस प्रस्ताव को हाथ उठाकर सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया। इसके साथ ही चौधरी ने कहा कि इस चुनौतीपूर्ण समय में Rahul Gandhi जैसा मजबूत नेता जो सच्चाई के लिए लड़ता है, के नेतृत्व में पार्टी फिर से जीवंत होकर अधिक मजबूत बनेगी। उनके सामने आकर लड़ने से Congress बीजेपी और Aam Aadmi Party से झूठ को उजागर करेगी, जिन्होंने लोगों को गुमराह कर देश को बर्बाद करने की गलत नीतियां अपनाई हुई हैं। हालांकि ये पहला मौका नहीं है जब Rahul Gandhi को अध्यक्ष बनाने की मांग उठी हो। इससे पहले भी कई बार Congress नेताओं ने Rahul Gandhi के नाम पर सहमति जताई है, लेकिन Rahul Gandhi लगातार इनकार करते रहे हैं। मगर अब दावा किया जा रहा है कि Rahul Gandhi भी पद संभालने का मन बना चुके हैं। ऐसे में उम्मीद है कि जल्द ही पार्टी को नया अध्यक्ष मिलने वाला है, क्योंकि अब पार्टी 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुट चुकी है, जिसके लिए पार्टी को मजबूत नेतृत्व की जरूरत है। ऐसे में जल्द इस मुद्दे पर फैसला लिया जा सकता है। db live ki report.